देशोट दिल्ली में प्रदूशन कम करने के लिए अलग-अलग इस्तर पर काम हो रहा है। सरकार के विंटर एक्शन प्लान के बारे में बात की है। बहुत समय से दिल्ली सरकार ने डीजल बसों की जगह पर इलेक्ट्रिक बसे खरीदी हैं और साथ में ये भी बताया कि पुरी दुनिया में सबसे ज्यादा इलेक्ट्रिक वेकल दिल्ली सरकार ही खरीद रही है। केचरिवाल ने सरकार के कत्मों की वज़ा से दिल्ली में प्रदूशन की कमी के बारे में भी बात की। उन्होंने कहा कि वाईव प्रदूशन को कम करने के उपायू पर सबसे ज्यादा जोड दिया जा रहा है। साल 2014 के मकाबले 2023 में प्रदूशन के इस्तर में 30% तक की कमी आई है। 14 में PM 10, 324 होता था, आज 223 है, तो लगबग 30% प्रदूशन में कमी आई है। एक और आंकड़ा मैं देना चाहता हूँ कि 2016 में प्रदूशन के हिसाब से अच्छी हवा 109 दिन होती थी, 365 में से 109 दिन अच्छी हवा होती थी। ये संख्या बढ़के 163 हो गई है, अब साल में 163 दिन अच्छी हवा होती है। 2016 में जो severe pollution होता था बहुत खराब। ऐसे 26 दिन होते थे, अब ये संख्या गटके केवल 6 दिन रह गए हैं जो बहुत खराब दिन होते हैं पूरे साल में। इसी दिशा में हमने इसमें campaign चलाया पिछले कई सालों से युद्ध प्रदूशन के विरुद्ध। उसी कड़ी में अब सर्दियां आ रही हैं सर्दियां में हम देखते हैं pollution बढ़ता है। pollution को सर्दियों में pollution को कम करने के लिए एक 15 पॉइंट विंटर action plan बनाया है। लेकिन उसके पहले में आपका ध्यान कुछ जो steps लिए गए पिछले कुछ वर्षों में उनकी तरफ ध्यान दिलाना चाहूंगा जिसकी वज़े से production कम हुआ। उसके बाद हम 15 पॉइंट action plan पे आएंगे। एक काम किया गया कि बसें पहले दिली में पिछले कई वर्षों से बसों के खरीद नहीं हुई थी। और उसकी वज़े से लगबग 15 साल कोई बसें नहीं खरीदी गई दिली में तो उसकी वज़े से दिली में बसों के काफी कमी हो गई पॉब्लिक ट्रांसपोर्ट खराब हो गया लोग अपने प्राइवेट ट्रांसपोर्ट पे shift करने लगे लेकिन पिछले दिनों में पिछ दिली में इनमें से 800 एलेक्टरिक बसे हैं दोजार बीस में हमने एलेक्ट्रिक वेहिकल पॉलिसी लॉंच की थी केवल बसों के लिए नहीं सभी के लिए प्राइविट सेक्टर के लिए भी और ये पॉलिसी देश नी दुनिया भर में इसकी सराना हो रही है और आज दिली क अंदर जितने बड़े स्केल के ऊपर इलेक्रिक वहिकल्स खरीदे जा रहे हैं ये शायद पूरी दुनिया में सबसे जादा है आज जितने वहिकल्स रेजिस्टर होते हैं नई वहिकल्स आज जितने खरीदे जाते हैं दिल्ली में उसमें 17 प्रतिशत वहिकल्स फरीदे जाते जैसे जैसे विकास होता है वैसे वैसे पेड़ कटते हैं सडके बनती हैं बिल्डिंग्स बनती हैं और देखा गया कि अलग-अलग शहरों के अंदर जैसे जैसे विकास होता है वैसे वैसे जो हरित क्षेत्र है उसमें कमी आती है पेडों में कमी आती है दिली में उल्टा हो र हैं कम होने की बिजाए तीन प्रतिशत बढ़ गए हैं यह बड़े शहरों में अगर लिया जाए तो यह सबसे ज्यादा दिल्ली के अंदर आज ग्रीन कवर है एक हमने ट्री त्री ट्रांस्प्लांटेशिन पॉलिशी बनाई थी इसका अजर्ट होते हैं कई पेड़ों पिर काट की इसे कर और कहीं और दे जाके उसको लगा देगे इसका भी बड़ा अच्छा सरपढ़ा है ट्री ट्रांस्प्लांटेशन पॉलिसी का ABP गंगा खबर आपकी जवाँ आपकी